अमारे देश में अमन और सांती का पैगाम लेकर मलेशिया से साइकल पर हज यात्रा के लिए निकले नरुद्दिन और अस्मादी जो की मद्र प्रदेश के गुना नगर से होते हुए निकले जैसे ही गुना के मुस्लिम समुदाय को ये बात पता चली तो गुना जिले के युवकों ने इन दोनों हज यात्रियों का भवे स्वागत किया मलेशियाई हज यात्री अपनी साइकल से दुनिया भर में होते हुए लगभग 18,000 किलोमीटर का लंबा सफर करके हज यात्रा पूरी करेंगे मद्प्रदेश के जीला गुना पहुचने पर यहां के लोगों ने एक जुलूस की सकल में उनके साथ कुछ दूर यात्रा भी की गुना के सहर काजी के द्वारा मिली जानकारी के अनुसार पता लगा कि ये दोनों हज यात्री मलेशिया निवासी हैं 65 वर्षिय नरूद्दिन एवं 30 वर्षिय अस्मादी हैं ये दोनों हज यात्री 20 नवंबर 2017 के दिन से मलेशिया से साइकल लेकर मक्का मदिना के लिए निकले हैं और इतना ही नहीं इनके अलावा मलेशिया के ही लगभग 60 लोग इसी तरह से विश्व भ्रमड पर अलग-अलग रास्तों से निकले हुए हैं